नमस्कार साथियों, साहित्य सृजन चैनल के माध्यम से मैं रजनी तिवारी आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय हिंदी एमए का जो पाठ्यक्रम है 501 MAHL 501 उसकी तीसरी यूनिट के बारे में हम बात करेंगे आज, जिसका नाम है साहित्य इतिहास लेखन एवं नामकरण की समस्याएं। पिछले तीन वीडियोस में हमने बात की थी दो यूनिट के विषय में, जिसमें मुख्य था हमारा साहित्य इतिहास लेखन और हिंदी साहित्य में साहित्य इतिहास लेखन की परंपरा के विषय में। उसकी समस्याएं क्या थी, किन किन विद्वानों के द्वारा प्रयास किए गए, शुरुआती प्रयास कैसे थे और आखिर तक आते आते साहित्य इतिहास लेखन में क्या बदलाव आया, इन सब के विषय में हमने इससे पहले की वीडियो में बात की थी। आज हम पूरे तीसरे यूनिट को इस वीडियो के माध्यम से समेटने का प्रयास करेंगे और कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की भी हम यहाँ पर उनका उत्तर खोजने का प्रयास करेंगे। तो उम्मीद है कि आप इस वीडियो से जुड़े रहेंगे आखिर तक, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलिएगा, ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले हो। तो सबसे पहले इसमें हम हिंदी साहित्य इतिहास की प्रमुख समस्याएं और नामकरण की जो समस्या है, चाहे वो जो हमारे चार काल हैं, आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल, उन चारों कालों में नामकरण की समस्या रही है और इस नामकरण की समस्या को किन विद्वानों ने किन किन रूपों में सुलझाने का प्रयास किया है, उसके विषय में हम अब बात करते हैं। सबसे पहले मैंने शब्दावली ली है यहाँ पर। उसको लेने का कारण यह है कि प्रायः इसमें शब्द कुछ इतने क्लिष्ट होते हैं, साधारण प्रयोग या बोलचाल की भाषा वाले नहीं होते हैं, तो हमारे लिए समझना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। तो सपोर्ट के लिए है ये। पहला एक शब्द है हमारे पास पर्यवेक्षण, जिसका अर्थ होता है जांच परख। यह शब्द अभी इकाई में आएंगे। प्रवृत्ति, प्रवृत्ति का मतलब होता है आदत। साम्य मतलब बराबर, वैषम्य विपरीत अथवा अलग, प्रतिफल परिणाम, अतिव्यति अतिव्याप्ति जिसे बोला जाता है, इसका अर्थ होता है बहुत सीमा तक। और अगला हमारा शब्द है समसामयिक। समसामयिक का अर्थ होता है वर्तमान काल से संबंधित। अक्सर आपने सुना होगा समसामयिक पत्रिकाओं में, समसामयिक जीवन में, यानी वर्तमान काल से संबंध रखने वाला। इसके बाद यहाँ पर एक प्रश्न है जिसको मैंने यहाँ पर लिख दिया है आपके लिए। प्रश्न यह है कि हिंदी साहित्य इतिहास लेखन से जुड़ी दो प्रमुख समस्याएं बताइए। दो समस्याएं पूछी गई थी, मैंने आपके लिए यहाँ पर तीन समस्याएं बता दी हैं शॉर्ट में। सबसे पहले तो काल विभाजन की समस्या अलग-अलग विद्वानों के सामने आई है। नामकरण की समस्या यानी कि हिंदी साहित्य इतिहास को किस नाम से बांटा जाए, इसमें भी विद्वानों के बीच में मतभेद हैं और मूल्यांकन की समस्या, यानी उसको किसको किस कैटेगरी में डाला जाए, किसको श्रेष्ठ कहा जाए, किसको एवरेज कहा जाए, ये भी एक समस्या है। तो तीन समस्याएं मैंने यहाँ पर दी हैं, काल विभाजन की समस्या, नामकरण की समस्या, मूल्यांकन की समस्या। अगर लघु उत्तरीय प्रश्न में आता है तो ये तीन हेडिंग लिखने के बाद आप अंदर थोड़ा बहुत जो भी लिख पाते हैं तो आपका एक बहुत अच्छा प्रश्न यहाँ पर तैयार हो जाता है। अब सबसे पहले आता है हिंदी साहित्य इतिहास की प्रमुख समस्याएं। काल विभाजन एवं नामकरण साहित्य के इतिहास की महत्वपूर्ण समस्याएं हैं। इसके आधार सामान्यतः इस तरह हम मान सकते हैं। सबसे पहले तो ऐतिहासिक कालक्रम के अनुसार आदिकाल, मध्यकाल, संक्रांति काल, आधुनिक काल, ये सब है। विभाजन का आधार भी समान प्रकृति और प्रवृत्ति ही होती है। जनजीवन का प्रवृत्तियों एवं रीति रिवाजों की समानता के आधार पर राजनीतिक इतिहास पर काल विभाजन होता है और राजनीतिक परिस्थितियों की समानता राजनीतिक इतिहास के काल विभाजन का आधार बनती है। इसी प्रकार साहित्यिक प्रवृत्तियों की अगर हम बात करते हैं तो उनकी समानता और रीति और आदर्शों का साम्य वैषम्य ही साहित्य के इतिहास के काल विभाजन का आधार हो सकता है। ऐसे ही देखो, ये तो हमने काल विभाजन के लिए दिया। अब मैं आपको नामकरण के लिए भी कुछ तर्क देती हूँ। वो ये हैं, देखो कि नामकरण यानी किसी कालखंड का नाम ऐसा होना चाहिए जो उसके मूल साहित्य चेतना को प्रतिबिंबित कर सके। यानी अगर हम किसी का नाम रजनी रख रहे हैं या रजनी के कोई नाम है तो उसका एक अर्थ होता है। रजनी का अर्थ क्या होता है? रात्रि, अर्थात रात। तो उसके संबोधन के लिए हम रजनी शब्द प्रयोग कर रहे हैं। ऐसे ही आ, अगर मैंने कहा कोई एक शब्द मान लो मैंने मृग नयनी बोला तो यानी मृग के समान नयनों वाली, तो यानी इनसे कोई भाव निकल के आ रहा है जो उस गुण को पूरा करता है। तो ठीक इसी तरह जब हम हिंदी साहित्य के इतिहास में किसी युग की बात करेंगे, उसके नामकरण की बात करेंगे, तो उसका नाम ऐसा होना चाहिए कि उस युग की सारी विशेषताएं उसमें सिमट कर आ जाएं। तो जैसे कि अगर हम बात करते हैं रीतिकाल की, तो रीति शब्द से ही पता चलता है कि एक तरह का ट्रेडिशन, एक तरह की परंपरा। और उस समय क्या परंपरा थी? राज दरबार, राजाओं की प्रशंसा करना, वीरता कर, उनके वीरता का गुणगान करना। तो इससे उस समय की प्रवृत्ति, भोग विलास, वो सब हमारे आ, समझ में प्रकट हो जाता है रीति शब्द के आते ही। तो ऐसे ही अलग-अलग युग के समाज के साहित्य के हिसाब से हिंदी साहित्य इतिहासकारों ने युगों के नाम दिए हैं।
नाम की सार्थकता इसमें है कि वह पदार्थ के गुण अथवा धर्म का मुख्य तथा द्योतक कर सके। इस तर्क से किसी कालखंड का नाम ऐसा होना चाहिए जो उसकी मूल साहित्य चेतना को प्रतिबिंबित कर सके। शासक के नाम पर भी कालखंड का नामकरण तभी मान्य हो सकता है या हुआ है जब उस शासक विशेष के व्यक्तित्व ने प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से साहित्य की गतिविधियों को प्रभावित किया है। जैसे कि द्विवेदी युग, महावीर प्रसाद द्विवेदी इतने बड़े विद्वान थे, हिंदी के लिए, भाषा के लिए, व्याकरण के क्षेत्र में उन्होंने इतना काम किया कि पूरा का पूरा युग ही उनके नाम पर रख दिया गया द्विवेदी युग। और जैसे कि शुक्ल युग रामचंद्र शुक्ल के नाम पर है, क्योंकि ये वो लोग हैं जिनके साहित्यिक अवदान को भूला ही नहीं जा सकता है। अब हम बात करेंगे, देखिए यहाँ पर अब हमारे पास कुछ प्रश्न आने वाले हैं, ठीक है, जिनके उत्तर देने की हम अभी यहाँ पर कोशिश करने वाले हैं। सबसे पहले ये प्रश्न हमारे कुछ डगमगा रहे हैं, आगे पीछे हो गए हैं ये प्रश्न। चलिए मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ, यहाँ पर आगे पीछे हो गए हैं ना ये प्रश्न, इनको भी सॉल्व कर लेते हैं, फिर आगे भी कर लेंगे। पहले देखो एक प्रश्न है कि चैतन्य युग का संबंध है, आप नोट कर लेते हैं। जब भी आप वीडियो देखने बैठे हैं तो एक पेन और कॉपी लेके ज़रूर बैठिएगा, क्योंकि हर एक चीज़ को सुनकर नहीं याद किया जा सकता। यह सही विकल्प चुनिए वाले प्रश्न है जो कि पाठ्य पुस्तक से ही है। चैतन्य युग का संबंध है, ऑप्शन में है बंगाल से, दूसरा ऑप्शन है महाराष्ट्र से, तीसरा है कश्मीर से, चौथा है इनमें से किसी से नहीं। तो चैतन्य का संबंध बंगाल से है, चैतन्य महाप्रभु वहाँ के जाने माने संत थे, ठीक है। दूसरा प्रश्न है, किसी व्यापक आंदोलन पर आधारित साहित्यिक युग है। व्यापक आंदोलन पर आधारित शुक्लोत्तर युग, चारण युग, भक्ति युग, तीनों सही है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास सही गलत है। छायावाद साहित्यिक प्रवृत्तियों के आधार पर किया गया नामकरण है जो कि सही है। हिंदी साहित्य का प्रथम युग आदिकाल के नाम से जाना जाता है, यह भी बिल्कुल सही है। इसके बाद हिंदी साहित्येतिहास लेखन की दो प्रमुख समस्याएं थी जो मैंने बता दिया, नामकरण, काल विभाजन, एक तीसरा आप और लिख लीजिएगा जोड़ के मूल्यांकन, ठीक। अब हम बात करते हैं यहाँ से कि आधुनिक काल को शुक्ल जी ने तीन चरणों में विभाजित किया है और उन्हें प्रथम, द्वितीय और तृतीय उत्थान कहा है। प्रथम और द्वितीय उत्थान के विषय में उन्होंने यह संकेत भी कर दिया है कि इन्हें क्रमशः भारतेंदु काल, द्विवेदी काल भी कहा जाता है। तीसरे उत्थान को कदाचित उसके प्रवाहमय रूप के कारण उन्होंने कोई नाम नहीं दिया। पहला कालखंड जीवन और साहित्य में पुनर्जागरण का युग था, यानी जो भारतेंदु युग था, ठीक है।
जब अतीत की गौरव भावना को परिप्रेक्ष्य में नवजागरण की चेतना विकसित हो रही थी, अतः इसे पुनर्जागरण काल का नाम दिया जा सकता है। और चूंकि भारतेंदु जी का व्यक्तित्व और कृतित्व, जिन्होंने अपने जीवन काल में इस युग का नेतृत्व किया और जिसका प्रभाव मरणोपरांत भी बना रहा, यानी मरने के बाद भी बना रहा, यह चेतना सम्यक प्रतिफलित हो रही थी, इसलिए इसका नामकरण उनके नाम पर करने पर किसी को कोई आपत्ति नहीं हो सकती। प्रायः इसी पद्धति और युक्ति से द्वितीय उत्थान का नामकरण भी किया जा सकता है। उसे हमें औचित्यपूर्वक जागरण सुधार काल या विकल्पतः द्विवेदी युग कह सकते हैं। अब देखिए, ध्यान देना है आपने, पुनर्जागरण काल, भारतेंदु काल, नवजागरण की चेतना का काल, ये तीन एक ही हैं। भारतेंदु युग को ही पुनर्जागरण का काल भी कहा जाता है, नवजागरण का काल भी कहा जाता है, ठीक है। और द्विवेदी युग को ही जागरण सुधार काल कहा जाता है। अब तीसरे चरण की सर्वप्रथम साहित्यिक प्रवृत्ति है छायावाद, अतः उसका उचित नाम छायावाद काल ही हो सकता है। उसका परिवर्ती काल हमारे अत्यंत निकट है और उसकी मूल चेतना इतनी जल्दी जल्दी बदल रही है कि किसी एक स्थिर आधार को लेकर उसका नामकरण नहीं किया जा सकता, ऐसा शुक्ल जी का कहना था। क्योंकि छायावाद के तुरंत बाद आ जाता है प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, फिर नई कविता, अकविता, दुनिया भर के वाद और दुनिया भर की परंपराएं साहित्य जगत में उसके बाद तेजी से पनपने लगती हैं। अब देखिए इसमें फिर कुछ प्रश्न आ रहे हैं, सही अथवा गलत लिखिए। हिंदी साहित्य का द्वितीय काल वीर गाथ काल है, नहीं, दूसरा जो काल था वो भक्ति काल था। चूंकि पहला आदिकाल था और इसी आदिकाल को रामचंद्र शुक्ल ने वीर गाथा काल कहा था, इसीलिए यह ऑप्शन हमारा गलत हो जाता है। अब है हिंदी साहित्य का अद्यतन युग आधुनिक काल है, यह हमारा सही है। द्विवेदी युग को जागरण सुधार काल भी कहा जाता है, यह भी हमारा बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं आगे चल के। अब सबसे पहले एक प्रश्न हमारे पास ये आता है, आचार्य शुक्ल से पहले भारतीय इतिहास साहित्य इतिहास लेखक हैं, यानी जिन्होंने शुक्ल से पहले लिखा था, तो वो है ई एफ, ठीक है, ई एफ हैं जिनकी पुस्तक, ई एफ के है पूरा नाम, और इनकी पुस्तक का नाम है a history on Hindi literature 1920, ठीक, शुक्ल से पहले के हैं ये। फिर दूसरा प्रश्न है, सत्रहवीं सदी से उन्नीसवीं सदी के मध्य तक के काल को क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है रीति काल।
उसके बाद है हिंदी साहित्येतिहास में नामकरण की समस्या पर एक सारगर्भित लेख लिखिए। तो ऊपर जो मैंने चर्चा की है वह इसी संबंध में की है। इस प्रश्न के उत्तर को आप उसमें से बना सकते हो बड़ी ही आसानी से। अब सबसे पहले हम नामकरण की समस्या पर बात करते हुए आ जाते हैं आदिकाल में। आदिकाल को विभिन्न आचार्यों ने, विभिन्न इतिहासकारों ने अलग-अलग नाम दिए हैं। सबसे पहले शुक्ल जी ने आदिकाल को वीर गाथा काल कहा है। ये जो चीज़ें मैं वीडियो में यहाँ पर लेके आई हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सिर्फ इसलिए नहीं कि परीक्षा की दृष्टि से, ये जो आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होते हैं उसके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आचार्य शुक्ल जी ने कहा वीर गाथा काल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने कहा चारण काल, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने कहा बीजपवन काल और राहुल सांकृत्यायन ने कहा सिद्ध सामंत काल, राम खिलावन पांडे ने कहा संक्रमण काल, मोहन अवस्थी ने कहा आधार काल और डॉक्टर पृथ्वीनाथ कमल कुलश्रेष्ठ ने कहा अंधकाल, डॉक्टर गणपति चंद्रगुप्त प्रारंभिक काल, डॉक्टर रमाशंकर शुक्ल रसाल बाल्यकाल, डॉक्टर शंभुनाथ सिंह प्राचीन काल, डॉक्टर वासुदेव सिंह उद्भव काल, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी आदि काल, डॉक्टर राम प्रसाद मिश्र संक्रांति काल, डॉक्टर शैलेश जैदी ने कहा आविर्भाव काल। ठीक, तो इस तरह से यह हमारे आदिकाल का नामकरण है जो भिन्न भिन्न विद्वानों ने भिन्न भिन्न प्रकार से दिया है। अब हम आगे बढ़ जाते हैं। ये जो भी नामावली है इन सबसे हम एक चीज़ बात क्लियर हो गई है कि इतने नाम देने के बाद भी सर्वसामान्य जो सबके द्वारा माना गया वो क्या था? वो था हमारा जो सभी के द्वारा माना गया हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का दिया हुआ आदिकाल, क्योंकि इसमें उस समय की सभी प्रवृत्तियां आ जाती हैं। ठीक है, इसमें वीरता वाले जो लिखे गए हैं वो भी आ जाते हैं, सिद्धों के, जैनों के, नाथों का साहित्य भी इसमें आ जाता है, पत्थरों पे लिखा हुआ साहित्य भी इसमें आ जाता है। ये आदि मतलब ये शुरुआती काल था साहित्य के सृजन का। और जो यहाँ पर है हमारे शुक्ल जी, इन्होंने जो वीर गाथा काल दिया था ये नकार दिया गया अधिकांश विद्वानों के द्वारा, इसलिए क्योंकि वीर गाथा काल से केवल एक प्रवृत्ति का पता चलता है कि उस समय वीर होते थे, लड़ाई होती थी, ये सब चीज़ें, लेकिन बाकी चीज़ों का पता यहाँ पर नहीं चल पा रहा था इससे। ठीक है, अब हम बात करते हैं नामकरण की समस्या भक्तिकाल के विषय में। ठीक, अब हम भक्तिकाल के विषय में बात करेंगे। हिंदी साहित्य इतिहास में चौदहवीं शताब्दी के जिस कालखंड को पूर्व मध्यकाल या भक्ति काल कहा गया है, उसकी संपूर्ण दार्शनिक, रचनात्मक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि मध्यकालीन भक्ति आंदोलन में विद्यमान है। भक्ति काल की पृष्ठभूमि के रूप में भक्ति आंदोलन के जन्म का मूल कारण न तो हिंदू जनता की पराजय मनोवृत्ति में विद्यमान है, न इस्लाम के प्रभाव के कारण ही भक्ति का ऐसा विस्तार साकार हुआ। यह एक ऐसा आंदोलन था जिसने संपूर्ण भारत को प्रभावित किया और वह अधिकांशतः भारतीय धार्मिक और आध्यात्मिक परंपरा में ही विकसित हुआ। देखो, हिंदी साहित्य के इतिहास पुस्तक में रामचंद्र शुक्ल जी ने यह लिखा था कि जो पराधीन और डरे हुए हिंदू लोग थे, भारत के लोग थे, वो क्या करते, वो भगवान की शरण में गए, भगवान को ही पुकारा। इसीलिए भक्ति काल में इस तरीके के साहित्य ज़्यादा लिखे गए। सूर तुलसी जैसे विद्वान हुए, रामचरितमानस इस तरीके की तभी लिखी गई, कवितावली, दोहावली, गीतावली। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने उन्हें नकारा है। एक बात आप ध्यान रखिएगा, शुक्ल के बाद अगर कोई हिंदी साहित्य का ऐसा प्रकांड पंडित हुआ है तो वह हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हुए हैं, जिन्होंने शुक्ल जी के साहित्य को चुनौती देने का काम किया है। तो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने ये कहा कि वह बिल्कुल नहीं मानते कि थके हारे रोए गिरे पड़े भारतीयों ने भक्ति की शरण ली। उन्होंने कहा कि यह इस्लाम के आने से भी नहीं हुआ है, यह स्वतः और निरंतर धीरे धीरे हुआ है। ठीक, जो ऊपर मैंने अभी डेफिनेशन आपको बताई, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी थी की थी कि हिंदू जनता की पराजित मनोवृत्ति के कारण ऐसा नहीं हुआ है, बल्कि ये क्या है, भारतीय धार्मिक और आध्यात्मिक परंपरा में धीरे धीरे होने वाला एक बदलाव के कारण ऐसा हुआ है। डॉक्टर श्याम सुंदर दास के अनुसार जिस युग में कबीर, जायसी, मीरा, तुलसी, सूर जैसे रससिद्ध कवियों और महात्माओं की दिव्य धाती उनके अंतःकरण से निकलकर देश के कोने कोने में फैली थी, उसे साहित्य इतिहास में सामान्यतः भक्ति युग कहते हैं। अब हम बात करते हैं भक्ति युग के आगे के विषय में। भक्ति युग में इसका जो कालावधि है भक्ति युग की 1375 से लेके 1700 तक मानी गई, ठीक है। और हिंदी साहित्येतिहास लेखन में भक्ति काल संबंधी शुक्ल जी के काल निर्धारण को विशेष स्वीकृति मिली है तथा उस उनके द्वारा किया गया अंतर विभाजन प्राय सभी इतिहासकारों द्वारा अपना लिया गया। उन्होंने ही सर्वप्रथम हिंदी साहित्य इतिहास के पूर्व मध्यकाल को भक्ति काल का नाम दिया।
इसमें इन्होंने पहले तो चार काव्य धाराओं में बांटा, फिर उसके अंतर्गत और बढ़ गए। सबसे पहले निर्गुण धारा थी, यानी निर्गुण धारा में ज्ञानाश्रयी और प्रेमाश्रयी, ठीक है, दो हो गए। निर्गुण एक, उसके दो भाग हो गए, ज्ञानाश्रयी। इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि ये एक है, इसमें से दो निकल के आएंगे। निर्गुण मतलब जो ईश्वर के निराकार स्वरूप को मानते हैं। अगर मैं और सिंपल बताऊं तो आज के समय में जैसे कि आ, कुछ लोग मूर्ति पूजा करते हैं, ठीक, कुछ लोग कहते हैं कि आ, भगवान जो है वो सर्वत्र है, सर्वत्र तो सभी मानते हैं, लेकिन कुछ लोग उसी सर्वत्र स्थापित भगवान को मूर्ति में पूजा करते हैं, कुछ लोग उसकी इबादत केवल स्मरण से कर लेते हैं। तो वह निर्गुण स्वरूप की पूजा कर रहे हैं और जो मूर्ति की पूजा कर रहे हैं वो सगुण स्वरूप की पूजा कर रहे हैं, ठीक है। तो निर्गुण के दो थे, एक थे ज्ञानाश्रयी, एक है प्रेमाश्रयी। ज्ञानाश्रयी शाखा में आ जाएंगे हमारे कबीरदास और प्रेमाश्रयी में आ जाएंगे हमारे जायसी, ठीक। अब आएगा सगुण भक्ति धारा। सगुण भी दो भागों में बटी हुई है, ये जो है दो भागों में बट जाए। इसको जब आप पेपर में करेंगे ना, मैं बताती हूँ कैसे कीजिएगा। जब पेपर में करते हैं तो इस तरह से डायग्राम बनाएगा बढ़िया करके, इधर लिखिएगा आप सगुण धारा ऐसे करके बीच में लिखा, और फिर आप डायग्राम बनाएंगे, इस तरफ लिखेंगे राम भक्ति, दूसरी तरफ लिखेंगे कृष्ण भक्ति, फिर उसी डायग्राम को और नीचे से आगे बढ़ाएंगे इस तरह से, और फिर राम भक्ति शाखा में जो जो कवि थे उनका नाम लिखेंगे, जैसे तुलसीदास हैं और भी कई कवि ऐसे बड़े हुए हैं, ठीक। और फिर कृष्ण भक्ति में लिखेंगे जैसे सूरदास है, नाभादास हैं और भी बहुत सारे हैं, ठीक। और इस तरह से आप उस फ्लो चार्ट को बनाकर पूरा करेंगे। तो ये हो गए। अब हम बात करते हैं आगे, ये तो हमारा हो गया पूरा। अब बात आएगी रीतिकाल की, ठीक है। रीतिकाल भी बहुत इम्पोर्टेंट है हमारा। हिंदी साहित्य साहित्येतिहासकारों ने जिस उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल की संज्ञा दी है, उसके नामकरण के बारे में इतिहासकारों के बीच पर्याप्त मत वैमनस्य रहा है। आचार्य शुक्ल ने रीतिकाल नामकरण की प्रासंगिकता सिद्ध करते हुए रीति शब्द की विस्तृत व्याख्या की है। उन्होंने यह स्पष्ट किया कि रीति शब्द अपने बहुआयामी गरिमा के कारण पर्याप्त व्यंजक और अर्थपूर्ण है, ठीक। अब देखो रीतिकाल में क्या हुआ। रीतिकाल को भी इतिहासकारों ने एकदम से सबने नहीं माना, अपने अपने नाम दिए। मिश्र बंधु ने इसको कहा अलंकृत काल, एफ ई के ने कहा चारणी काल, जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने कहा रीतिकाल, शुक्ल ने कहा इसको रीतिकाल, और यही ज़्यादातर सर्वमान्य बना। ग्रियर्सन ने भी इनसे पहले इसे रीतिकाल बोल दिया था। श्याम सुंदर दास जी ने क्या बोला है इसको? रीति ग्रंथ काल। और सूर्यकांत शास्त्री ने लालित्य युग बोला है। रमा शंकर शुक्ल रसाल ने कलाकाल, ये इंपॉर्टेंट है ये वाला। राम कुमार वर्मा ने भी रीतिकाल, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने भी रीतिकाल, और चतुरसेन शास्त्री जी ने इसको बोला अलंकृत काल। ठीक है, राम अवध द्विवेदी ने बोला रीति शाखा काल, शंभुनाथ सिंह ने बोला ह्रास काल, राम खिलावन पांडे ने संवर्धन काल, डॉक्टर नगेंद्र ने रीति काल, डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त ने बोला है इसको अपकर्ष काल। ठीक, ये अगर आप लोग प्रवक्ता एलटी वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी बहुत बेस्ट है ये, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। सत्यकाम वर्मा ने बोला काव्य विलास युग। तो इस तरह से रीतिकाल का नामकरण हमारा पूरा होता है। अब बात करेंगे हम नामकरण की जो समस्या है इसमें आधुनिक काल की। ठीक, हमारा आदिकाल हो गया, भक्ति काल हो गया, रीतिकाल हो गया, अब आया आधुनिक काल। हिंदी साहित्य के आधुनिक युग का प्रथम चरण पुनर्जागरण काल या हरिश्चंद्र काल है। इसको नवचेतना काल भी कहा जाता है। ठीक है, पुनर्जागरण काल नवसर्जना की स्फूर्ति का युग था। ब्रिटिश शासन के साथ पश्चिम के ज्ञान, विज्ञान तथा संस्कृति साहित्य का भी आयाम इस देश की भूमि पर हो रहा था, जिसके संघात से एक नवीन चेतना का जन्म हुआ और भारत के प्रबुद्ध मनीषी एक नए दृष्टिकोण से अपने सांस्कृतिक रिक्त का पुनर्विचार करने लगे। अतीत के प्रति नया आकर्षण और उसके द्वारा वर्तमान को समृद्ध करने की एक नवीन स्पृहा उनके चित्त में उत्पन्न हो गई। हिंदी साहित्य के क्षेत्र में इस चेतना का प्रतिनिधित्व भारतेंदु हरिश्चंद्र ने किया और उनके नेतृत्व में हिंदी के कवि लेखक बड़े उत्साह से अतीत के परिपार्श्व में वर्तमान युग के भाव बोध की अभिव्यक्ति देने का प्रयास कर रहे थे। अगर हम कम से कम शब्दों में कहें तो समसामयिक युग में कहा जा सकता है कि रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित हिंदी साहित्य का इतिहास में आधुनिक काल आश्चर्यजनक रूप से कमजोर और तारतम्यहीन है, किंतु इसमें कोई संदेह नहीं कि सर्वप्रथम उन्होंने ही आधुनिक काल के इतिहास का सुविख्यात वर्गीकरण और उपविभाजन करने का प्रशंसनीय कार्य किया है। उन्होंने आधुनिक काल को दो खंडों में विभाजित करके गद्य और पद्य के विकास का निम्नलिखित रूप में उपविभाजन किया। प्रकरण एक में हम गद्य का विकास पढ़ेंगे और दूसरे में हम गद्य साहित्य का आविर्भाव पढ़ेंगे। ठीक है, जिसमें आ जाता है आधुनिक गद्य साहित्य परंपरा का परिवर्तन और द्वितीय का उत्थान और तृतीय उत्थान। इस तरह से यह पूरा होगा हमारा। ठीक, अब देखिए अति लघु उत्तरीय प्रश्न आ रहे हैं। हिंदी साहित्य के प्रथम युग को किन दो नामों से जाना जाता है? तो सिंपल है, आदिकाल और वीरगाथा काल। पूर्व मध्यकाल का दूसरा नाम क्या होगा? पूर्व मध्यकाल का दूसरा नाम हम पहले ही पढ़ चुके हैं, पूर्व मध्यकाल बनेगा हमारा भक्तिकाल, और उत्तर मध्यकाल जो बना वो बनेगा रीतिकाल। ठीक, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। सगुण भक्ति धारा की दो शाखाएं, सगुण राम भक्ति और कृष्ण भक्ति। हिंदी साहित्य के रीतिकाल को डॉक्टर नगेंद्र किस नाम से द्योतित करते हैं? तो नगेंद्र ने उसको रीतिकाल ही बोला है। ठीक है, तो इस प्रकार आज का जो हमारा वीडियो है यह लगभग समाप्ति की ओर है। उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आज का आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा। अगले वीडियो में हम इसी के चौथे यूनिट पर बात करेंगे और जितनी जल्दी 501 MAHL 501 हिंदी साहित्येतिहास लेखन परंपरा जो है हमारी ये, ये जैसे ही हमारी समाप्त हो जाएगी हिंदी साहित्य का इतिहास और आदिकालीन कविता, फिर हम अगले में 502 के विषय में आ जाएंगे। तो आप लोग नियमित रूप से जुड़े रहिए, वीडियोस को पूरा पूरा देखिए, स्किप करके मत देखिएगा वरना समझ में नहीं आने वाला है। इसके अलावा जब आप वीडियो को देखते हैं तो प्लीज़ एक रिक्वेस्ट आपसे मैं रोज़ करती हूँ, आप उसे लाइक कीजिए, कम से कम दो लोगों को शेयर करना ना भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।